हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Gktrack यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम September 2022 करंट अफेयर्स के टॉप 30 महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे जो आपके सभी आने वाले एग्जाम के लिए हेल्पफुल होंगे। तो इसलिए आप वीडियो पूरे एंड तक देखते रहिए। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर आज का पहला प्रश्न है, दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, अभी हाल ही में September 2022 में दुनिया के दूसरे सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं गौतम अडानी। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए गौतम अडानी ये भारत के प्रसिद्ध उद्योगपति हैं जो कि अडानी ग्रुप के मालिक हैं। देखिए बात करें फोर्ब्स के रियल टाइम अरबपतियों की सूची के अनुसार ये जो जारी हुई है, तो इस सूची के अनुसार प्रथम स्थान पर यानी कि सबसे अमीर व्यक्ति हैं एलन मस्क, जिनकी कुल संपत्ति 273.5 अरब डॉलर है। इसके बाद दूसरे स्थान पर आ गए हैं भारत के गौतम अडानी, जिनकी कुल संपत्ति 155.7 अरब डॉलर है। तीसरे स्थान पर है बर्नार्ड अर्नोल्ट, जिनकी कुल संपत्ति इन्हीं के बराबर है लगभग 155.2 अरब डॉलर। और बात करें मुकेश अंबानी की, तो देखिए मुकेश अंबानी इस लिस्ट के अनुसार, इस सूची के अनुसार आठवें स्थान पर हैं। ये दुनिया के आठवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इनकी कुल संपत्ति 92.2 अरब डॉलर है, तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 2 है, फॉर्च्यून इंडिया रिच लिस्ट 2022 में भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? तो देखिए फॉर्च्यून इंडिया रिच लिस्ट 2022 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति बने हैं गौतम अडानी। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। याद रखना है, गौतम अडानी ये इस समय भारत के सबसे अमीर व्यक्ति हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश के किबिथू सैन्य शिविर का नाम किसके नाम पर रखा गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, जनरल बिपिन रावत के नाम पर। तो दोस्तों आप सभी जानते हैं जो भारत के प्रथम सीडीएस थे जनरल बिपिन रावत, जिनका कि एक हेलीकॉप्टर दुर्घटना में निधन हो गया था, तो इन्हीं के नाम पर जो अरुणाचल प्रदेश में किबिथू सैन्य शिविर है, इसका नाम अब general Bipin Rawat military garrison रखा गया है, तो याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश से 8 चीतों को भारत लाया गया है? तो देखिए ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण है क्योंकि जो भारत में अभी हाल ही में September 2022 में 8 चीते मंगाए गए हैं, ये काफ़ी चर्चा में थे। तो भारत में जो 8 चीते मंगाए गए हैं तो ये किस देश से मंगाए गए हैं? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, नामीबिया देश से। तो देखिए ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि भारत में चीते विलुप्त हो चुके हैं, तो इसलिए भारत में 8 चीते नामीबिया देश से मंगाए गए हैं। और देखिए बात करें इन चीतों को कहाँ पर रखा गया है, तो इन चीतों को कुनो नेशनल पार्क में छोड़ दिया गया है। और ये जो कुनो नेशनल पार्क है ये मध्य प्रदेश के श्योपुर में स्थित है। तो ये क्वेश्चन महत्वपूर्ण हो जाता है, याद रखना है किस देश से मंगाए गए हैं, तो नामीबिया देश से, और इन्हें कहाँ पर छोड़ा गया है, कुनो नेशनल पार्क में, जो कि मध्य प्रदेश में है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 की मेज़बानी कौन करेगा?
तो दोस्तों फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन भारत में किया जाएगा। तो इसका आंसर डी हो जाएगा। देखिए इसका आयोजन 11 अक्टूबर से 30 अक्टूबर 2022 तक होगा। अब देखिए भारत में कहाँ कहाँ पर इसका आयोजन किया जाएगा, तो ओडिशा के भुवनेश्वर में, गोवा के मारगांव में और महाराष्ट्र के नवी मुंबई में, इन तीन स्थानों पर फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप 2022 का आयोजन होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और किस देश की नौसेना के बीच जीमैक्स 2022 सैन्य अभ्यास हुआ है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जापान। तो देखिए भारत और जापान की नौसेना के बीच जीमैक्स 2022 सैन्य अभ्यास हुआ है। देखिए इस सैन्य अभ्यास नौसैन्य अभ्यास का आयोजन September 2022 में बंगाल की खाड़ी में किया गया। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सात है, रोजर फेडरर किस देश के खिलाड़ी हैं जिन्होंने टेनिस से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो देखिए रोजर फेडरर ये एक टेनिस खिलाड़ी हैं, तो ये किस देश के हैं? तो ये स्विट्जरलैंड के टेनिस खिलाड़ी हैं। तो इसका आंसर बी हो जाएगा, जिन्होंने कि अभी हाल ही में संन्यास लेने की घोषणा की है। देखिए रोजर फेडरर ने अपने करियर में पुरुष एकल वर्ग में 20 ग्रैंड स्लैम के खिताब जीते हैं, तो याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, यूएस ओपन 2022 पुरुष एकल का खिताब किसने जीता? तो दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, यूएस ओपन 2022 में पुरुष एकल का खिताब जीता है कार्लोस अल्कारेज ने। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए कार्लोस अल्कारेज ये स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं, तो इन्होंने यूएस ओपन 2022 में मेन सिंगल का खिताब जीता है। अब देखिए बात करें इन्होंने किसे हराया है, यानी कि इसमें उपविजेता कौन रहा, तो इसमें उपविजेता रहे कैस्पर रूड जो कि नॉर्वे के हैं। और देखिए मैं आपको बता दूं 2022 में जो चारों ग्रैंड स्लैम खेले गए हैं तो इनका एक पूरा कंप्लीट वीडियो मैंने बना दिया है। अगर आप उसे देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से देख सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन है, यूएस ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब किसने जीता? तो देखिए यूएस ओपन 2022 में महिला एकल का खिताब जीता है ईगा स्वियातेक ने। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए ईगा स्वियातेक ये पोलैंड के टेनिस खिलाड़ी हैं, तो इन्होंने यूएस ओपन 2022 में वुमेन सिंगल का खिताब जीता है। और इन्होंने किसे हराया, यानी कि इसमें उपविजेता कौन रही, तो ओन्स जब्योर रही जो कि ट्यूनीशिया की हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के नए महान्यायवादी यानी कि अटॉर्नी जनरल कौन बने हैं? तो दोस्तों महत्वपूर्ण प्रश्न है, अभी हाल ही में भारत के नए अटॉर्नी जनरल बने हैं मुकुल रोहतागी। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। देखिए मुकुल रोहतागी ये 1 अक्टूबर 2022 से पद ग्रहण करेंगे और ये किसका स्थान लेंगे, तो ये के के वेणुगोपाल का स्थान लेंगे। देखिए बात करें मुकुल रोहतागी की, तो ये दूसरी बार भारत के अटॉर्नी जनरल बने हैं। ये इससे पहले 2014 से 2017 तक भारत के अटॉर्नी जनरल बने थे।
और देखिए बात करें अटॉर्नी जनरल यानी कि महान्यायवादी की, तो जो अटॉर्नी जनरल होता है ये भारत सरकार का प्रथम विधि अधिकारी होता है, जिसकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। और देखिए बात करें इसके कार्यकाल की, तो अटॉर्नी जनरल का कोई भी कार्यकाल की सीमा नहीं होती है, जब तक राष्ट्रपति चाहता है तब तक ये पद पर रहता है। तो याद रखना है कि भारत के नए महान्यायवादी कौन बने हैं? मुकुल रोहतागी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, स्वाति परिमल को किस देश के सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा गया है? तो इसका आंसर ए हो जाएगा फ्रांस के। तो देखिए स्वाति परिमल एक भारतीय हैं जिन्हें अभी हाल ही में September 2022 में फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारह है, भारत के छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं? तो दोस्तों अभी हाल ही में भारत के छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं प्रणव आनंद। तो इसका आंसर भी हो जाएगा। देखिए प्रणव आनंद एक कर्नाटक के बेंगलुरु के पंद्रह वर्षीय शतरंज खिलाड़ी हैं जो कि भारत के छिहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर किसे घोषित किया गया है? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा दार्जिलिंग चिड़ियाघर को या Padmaja Naidu Himalayan zoological park को। तो देखिए पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग में जो Padmaja Naidu Himalayan zoological park है तो इसे 2022 में भारत का सर्वश्रेष्ठ चिड़ियाघर घोषित किया गया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप 2022 का आयोजन किस देश में किया गया? तो देखिए क्रिकेट एशिया कप 2022 का आयोजन ये किया गया है यूएई में, यानी कि संयुक्त अरब अमीरात में। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए क्रिकेट एशिया कप 2022 का आयोजन वैसे तो श्रीलंका में किया जाना था, लेकिन श्रीलंका में आर्थिक संकट के कारण इसका आयोजन नहीं किया गया, तो इसका आयोजन किया गया है संयुक्त अरब अमीरात में। देखिए 2022 में क्रिकेट एशिया कप 2022 का ये पंद्रहवां संस्करण था जो कि यूएई में आयोजित किया गया। इसका आयोजन 27 अगस्त से 11 September 2022 तक हुआ था। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब किसने जीता है? तो देखिए क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब जीता है श्रीलंका ने, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए श्रीलंका ने फाइनल में पाकिस्तान को हराकर क्रिकेट एशिया कप 2022 का खिताब जीता है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, क्रिकेट एशिया कप 2023 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों 2023 में जो क्रिकेट एशिया कप का सोलहवां संस्करण खेला जाएगा तो इसका आयोजन किया जाएगा पाकिस्तान में, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। जबकि 2022 में जो पंद्रहवां संस्करण खेला गया है इसका आयोजन कहाँ पर किया गया है? संयुक्त अरब अमीरात में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 में रोबोटिक सर्जरी का शीर्ष सम्मान किसे मिला है? तो इसका आंसर सी हो जाएगा संदीप नायर को। तो देखिए कर्नाटक के बेंगलुरु के संदीप नायर को अमेरिका के मिशिगन स्थित रोबोटिक सर्जरी इंजीलिस्ट बट्टी कुटी फाउंडेशन द्वारा रोबोटिक सर्जरी का शीर्ष सम्मान दिया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर अठारह है, किस राज्य ने स्कूल नाश्ता कार्यक्रम शुरू किया है? तो दोस्तों स्कूल नाश्ता कार्यक्रम शुरू किया गया है तमिलनाडु राज्य में। तो इसका आंसर ये हो जाएगा। देखिए यह योजना सरकारी प्राथमिक विद्यालयों में कक्षा एक से पाँच तक पढ़ने वाले छात्रों के लिए लागू की गई है। देखिए तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री हैं एम के स्टालिन और वर्तमान राज्यपाल हैं रविंद्र नारायण रवि। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो देखिए भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय यानी कि वन विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा तेलंगाना के हैदराबाद में। तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए ये तो भारत का पहला वानिकी विश्वविद्यालय होगा, लेकिन बात करें विश्व स्तर पर तो ये विश्व स्तर पर तीसरा विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा। इससे पहले रूस और चीन में वानिकी विश्वविद्यालय स्थापित किए जा चुके हैं और अब भारत में तीसरा दुनिया का वानिकी विश्वविद्यालय स्थापित किया जाएगा तेलंगाना के हैदराबाद में। तो याद रखना है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जी ट्वेंटी का नया अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो जी ट्वेंटी समूह है इसका नया अध्यक्ष बनाया गया है भारत को। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। देखिए भारत से पहले जी ट्वेंटी का अध्यक्ष कौन था? तो इंडोनेशिया था। तो भारत एक दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक यानी कि एक वर्ष के लिए जी ट्वेंटी का अध्यक्ष बना रहेगा। तो जी ट्वेंटी का नया अध्यक्ष कौन बना है? भारत, एक दिसंबर 2022 से। देखिए बात करें भारत अपनी अध्यक्षता में September 2023 में नई दिल्ली में जो जी ट्वेंटी नेताओं का शिखर सम्मेलन होगा तो इसकी मेजबानी करेगा। तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 21 है, ट्विटर पर 50 मिलियन फॉलोअर्स वाले पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो दोस्तों ट्विटर पर 50 मिलियन यानी कि 5 करोड़ फॉलोअर्स वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं विराट कोहली। तो इसका आंसर सी हो जाएगा। और देखिए बात करें भारत में ट्विटर पर सबसे ज़्यादा फॉलोअर्स किसके हैं? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हैं। इनके करीब बयासी मिलियन से ज़्यादा ट्विटर पर फॉलोअर्स हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय स्थापित किया जाएगा? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, हरियाणा के राखी गढ़ी में। तो देखिए दुनिया का सबसे बड़ा हड़प्पा संस्कृति संग्रहालय हरियाणा राज्य के राखी गढ़ी में स्थापित किया जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर तेईस है, रिलायंस इंडस्ट्रीज 2025 तक दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट कहाँ लगाएगी? तो इसका आंसर ए हो जाएगा, गुजरात के हजीरा में। तो देखिए गुजरात के हजीरा में रिलायंस इंडस्ट्रीज 2025 तक दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लांट लगाएगी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला लिथियम सेल विनिर्माण संयंत्र भारत के किस राज्य में शुरू किया गया है?
तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा आंध्र प्रदेश में। तो देखिए, भारत का पहला लिथियम सेल विनिर्माण संयंत्र भारत के तिरुपति में राज्य में शुरू किया गया है, तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 25 है, पहला नागा राज्य मिर्च महोत्सव कहाँ मनाया गया है? तो देखिए, September 2022 में पहला नागा राज्य मिर्च महोत्सव मनाया गया है नागालैंड राज्य में, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार 2022 किसे प्रदान किया गया? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा तनिकेला भरणी को। तो देखिए, तनिकेला भरणी ये एक तेलुगु लेखक और अभिनेता हैं जिन्हें कि 2022 में लोकनायक फाउंडेशन साहित्य पुरस्कार दिया गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 27 है, किस राज्य को संस्कृत के लिए सर्वश्रेष्ठ गंतव्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो देखिए, सर्वश्रेष्ठ गंतव्य पुरस्कार 2022 से किस राज्य को सम्मानित किया गया है? तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा पश्चिम बंगाल राज्य को, याद रखना है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, ब्रिटेन की नई महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो दोस्तों 6 September 2022 को ब्रिटेन की नई महिला प्रधानमंत्री बनी है लिज ट्रस, तो इसका आंसर बी हो जाएगा। देखिए, लिज ट्रस ने बोरिस जॉनसन का स्थान लिया है, यानी कि इनसे पहले प्रधानमंत्री कौन थे ब्रिटेन के? तो बोरिस जॉनसन थे, और अब नई महिला प्रधानमंत्री बनी है लिज ट्रस। और देखिए, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर जो सुएला ब्रेवरमैन का नाम है, इनका नाम भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि ये भारतीय मूल की ब्रिटेन नागरिक हैं जो कि ब्रिटेन में गृह मंत्री बनाई गई हैं, तो याद रखना है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29 है, Ambedkar and Modi reformers ideas performers implementation नामक पुस्तक की प्रस्तावना किसने लिखी है? तो दोस्तों ये जो बुक है, इस बुक की प्रस्तावना लिखी है इलैया राजा ने, तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। देखिए, इस पुस्तक को सामाजिक संगठन ब्लू क्राफ्ट डिजिटल फाउंडेशन ने लिखा है और इसकी प्रस्तावना लिखी है प्रसिद्ध गीतकार, संगीतकार और राज्यसभा सांसद इलैया राजा ने। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Indian banking in retrospect 75 years of independence नामक किताब किसने लिखी है? तो देखिए, ये जो बुक है, ये बुक लिखी है आशुतोष राराबिकर ने, तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे September 2022 के 30 महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि मैंने आपको कराए। अब चलिए आज का क्वेश्चन देख लेते हैं, जिसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। तो यहाँ पर आपके लिए आज का क्वेश्चन है, सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना है। देखिए, इससे पहले मैंने 2022 के जितने भी महत्वपूर्ण सूचकांक यानी कि इंडेक्स थे तो उनका एक पूरा वीडियो बना दिया था। अगर आपको वो वीडियो देखना है तो आपको इस वीडियो को लास्ट में प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से जाकर 2022 के सभी महत्वपूर्ण टॉपिक के वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, आपके लिए हेल्पफुल हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।